SELECTION Mind के वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के प्रमुख जनजातीय व्यक्तित्वों के बारे में। इसके पहले भी हमने मध्य प्रदेश के प्रमुख आदिवासी नेताओं के बारे में पढ़ा हुआ है, साथ ही मध्य प्रदेश के कई प्रमुख व्यक्तित्वों का अध्ययन भी हमने किया हुआ है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो उन्हें भी जाकर देख लें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। सबसे पहले हम बात करते हैं pema fatya की। pema fatya का जन्म चंद्रशेखर आजाद नगर झाबुआ में हुआ। पिथौरा चित्रकला के लिए ये प्रसिद्ध हुए। पिथौरा चित्रकला की प्रमुख विशेषता है कि इसमें ध्वनि सुनकर उसे आकृति के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। मतलब pema fatya पिथौरा चित्रकला के लिए प्रसिद्ध हुई और पिथौरा चित्रकला में ध्वनि को सुनकर आकृति के रूप में उसे परिवर्तित कर दिया जाता है। यह एक विशिष्ट धार्मिक अनुष्ठान है। यह उर्वरा और समृद्धि को दर्शाता है। जे स्वामीनाथन के अनुसार पिथौरा चित्र में निम्न आकृतियां बनाई गई हैं, जैसे बाबा गणेश, सूरज, तारे, घोड़े, सांप, बिच्छू, बंदर आदि। घोड़ा पिथौरा के मध्य में होता है। सम्मान की अगर हम बात करें तो शिखर सम्मान 1986 में प्रदान किया गया था pema fatya जी को और तुलसी सम्मान 2017 में प्रदान किया गया है। आइए अब हम पढ़ते हैं जंगगढ़ सिंह श्याम के बारे में। मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले से संबंधित एक प्रसिद्ध चित्रकार थे जंगगढ़ सिंह श्याम जी। अगर इनकी उपलब्धि की हम बात करें तो जंगल कलाम नामक स्कूल के निर्माता के रूप में ये जाने जाते हैं। मतलब जंगल कलाम एक स्कूल का नाम रखा गया, इसके निर्माता थे जंगगढ़ सिंह श्याम जी। फरवरी 1982 में भारत भवन की उद्घाटन प्रदर्शनी में सर्वप्रथम जिस चित्र को दर्शाया गया वो था जंगगढ़ के चित्र। मध्य प्रदेश विधानसभा और भारत भवन के गुंबद को भी चित्रित किया था जंगगढ़ सिंह श्याम जी द्वारा ही। साथ ही जंगगढ़ ने ही गोंड चित्रकला में सर्वप्रथम कागज और कैनवास का उपयोग किया। कागज और कैनवास का उपयोग किया, यह कला ही जंगल कलाम कहलाई। इनके चित्रों के प्राथमिक विषयक गोंड देवता रहे। साथ ही जानवरों के कटआउट शैली में बाघ, हिरण और कछुए का चित्रण भी इन्होंने किया। रंगीन डॉट्स की लाइन का उपयोग भी इनके द्वारा किया गया। इनको प्राप्त सम्मानों की हम बात करें तो शिखर सम्मान 1986 में इन्हें प्रदान किया गया था। साथ ही 2001 में जापान के मिथिला संग्रहालय में इनकी मृत्यु हुई। 2001 में जापान में।
अब हम पढ़ते हैं दिलीप सिंह भूरिया के बारे में। दिलीप सिंह भूरिया का जन्म 1944 में झाबुआ में हुआ और ये एक प्रसिद्ध आदिवासी नेता थे। प्रसिद्ध आदिवासी नेता। अगर इनकी उपलब्धि की हम बात करें तो इंदिरा गांधी द्वारा लोकसभा में सचेतक इन्हें बनाया गया था। छह बार सांसद रहे, सातवीं लोकसभा, आठवीं लोकसभा, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं में ये कांग्रेस के साथ रहे और सोलहवीं लोकसभा में ये भाजपा के साथ सांसद बने। अटल सरकार में अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के अध्यक्ष भी रहे और भूरिया आयोग, जो कि आदिवासी सुरक्षा हेतु पेशा कानून बनाने के लिए भी प्रसिद्ध था, उसके अध्यक्ष भी रहे दिलीप सिंह भूरिया। 1980 में पहली बार सांसद और लगातार 16 साल तक सांसद रहे दिलीप सिंह भूरिया। मध्य प्रदेश की मोतीलाल वोरा सरकार में तेंदूपत्ता नीति बनाई गई, जिसमें दिलीप सिंह भूरिया की एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। अखिल भारतीय सहकारी संघ के अध्यक्ष भी थे दिलीप सिंह भूरिया। बोफोर्स घोटाला जांच समिति के सदस्य भी रहे। 2015 में इनकी मृत्यु हो गई। आइए अब हम पढ़ते हैं धीर सिंह बघेल के बारे में। धीर सिंह बघेल रीवा राज्य में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के एक प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे। सत्रह वर्ष की आयु में रीवा महाराज से अनबन के कारण लाहौर चले गए। बाद में रणजीत सिंह के यहाँ नौकरी कर ली। सुलह होने के बाद पुनः रीवा आए। गढ़ा मंडला के शासक Shankar Shah से भेंट करने के पश्चात अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व इन्होंने किया। आइए अब हम पढ़ते हैं नरेश चंद्र सिंह के बारे में। नरेश चंद्र सिंह छत्तीसगढ़ के बाईसगढ़ के राजा थे। मध्य भारत में सारंगढ़ राज्य के शासक थे, जिन्होंने 1 जनवरी 1948 को भारत में अपने राज्य को शामिल कर दिया। नरेश चंद्र सिंह एक भारतीय राजनेता थे और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इनका कार्यकाल 13 से 25 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने पहला चुनाव जीता तथा मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा में कैबिनेट मंत्री बने। राजा नरेश चंद्र सिंह दूसरी, तीसरी एवं चौथी विधानसभा में भी सदस्य रहे। कांग्रेस पार्टी से मतभेद के चलते इन्होंने सभी पदों से इस्तीफा देकर राजनीति से संन्यास ले लिया।
आइए अब हम देखते हैं जमुना देवी के बारे में। जमुना देवी सरदारपुर धार में जन्मी मध्य प्रदेश की पहली महिला नेता प्रतिपक्ष बनी 2003 में। मतलब जमुना देवी मध्य प्रदेश की पहली महिला नेता प्रतिपक्ष 2003 में बनी। अगर इनकी हम राजनीतिक उपलब्धियों की बात करें तो बुआ जी के नाम से ये प्रसिद्ध हैं। उन्नीस सौ अंठानवे में मध्य प्रदेश की पहली महिला उप मुख्यमंत्री बनी। स्वतंत्रता के पश्चात वह पहली विधानसभा उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक सदस्य रहीं। तत्पश्चात मध्य प्रदेश के झाबुआ क्षेत्र से छह बार चुनाव जीतकर विधायक रहीं। जमुना देवी उन्नीस सौ बासठ में पहली बार झाबुआ लोकसभा क्षेत्र से चुनाव जीती। उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ इक्यासी तक राज्यसभा सदस्य भी रहीं। मध्य प्रदेश शासन में राज्य मंत्री मध्य प्रदेश शासन में राज्य मंत्री, कैबिनेट मंत्री तौर पर आदिम जाति, अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़ा वर्ग कल्याण जैसे विभागों का दायित्व भी जमुना देवी जी ने संभाला। 2001 में भारत ज्योति सम्मान 2001 में भारत ज्योति सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया। कांतिलाल भूरिया अनुसूचित जाति एवं जनजाति व पिछड़ा वर्ग और गरीब लोगों के लिए कार्य करने वाले राष्ट्रीय नेता थे, जिनका जन्म झाबुआ में 1950 में हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2004 में मध्य प्रदेश के झाबुआ निर्वाचन क्षेत्र से तथा 2009 और 2015 में रतलाम लोकसभा क्षेत्र से निर्वाचित हुए। 2009 में उन्हें प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह सरकार में उपभोक्ता एवं खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय में कैबिनेट मंत्री बनाया गया तथा वर्तमान में भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ही सदस्य हैं कांतिलाल भूरिया। फग्गन सिंह कुलस्ते फग्गन सिंह कुलस्ते मंडला जिले में जन्मे एक राष्ट्रीय राजनेता हैं। राजनीतिक उपलब्धियों की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में बीजेपी के एक बड़े नेता जिन्होंने मंडला लोकसभा से लगातार छह बार जीत दर्ज की। उन्नीस सौ नवासी में पहली बार मंडला से विधायक चुने गए। फग्गन सिंह कुलस्ते उन्नीस सौ निन्यानवे से 2004 तक केंद्रीय संसदीय कार्य राज्य मंत्री रहे। 2012 में राज्यसभा में चुने गए तथा वर्ष 2014 में लोकसभा चुनाव में पुनः जीत दर्ज की। 2016 से 17 में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री भी रहे तथा वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार में इस्पात मंत्रालय में राज्य मंत्री का पद फग्गन सिंह कुलस्ते ने संभाला हुआ है।
अगर हम विरसा गोंड के बारे में जानें तो मध्य प्रदेश के नर्मदा घाटी क्षेत्र में स्वतंत्रता संग्राम को दिशा देने वाले एक प्रमुख क्रांतिकारी व आदिवासी नेता थे विरसा गोंड। 1942 में बैतूल जिले के घोड़ा डोंगरी से संबंधित हैं विरसा गोंड। शाहपुर क्षेत्र में क्रांतिकारियों का नेतृत्व करते हुए रेलवे स्टेशन पर इन्होंने आंदोलन किया था। आदिवासी समूह ने रेल की पटरियां, बुखारी पुलिस थाने एवं लकड़ी डिपो में आग लगा दी थी। पुलिस एवं वन अधिकारियों द्वारा बिना चेतावनी के गोली चलाने के कारण विरसा गोंड जी की मृत्यु हो गई। तो साथियों, आज हमने जाना मध्य प्रदेश के प्रमुख आदिवासी व्यक्तित्वों के बारे में। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप स्वस्थ रहें, पढ़ते रहें। हमारे वीडियो को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।